नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है। मेरा नाम है प्रवीण और आप देख रहे हैं GrowEarth Plantation Nursery। आज हम बात करेंगे Vietnam super early jackfruit farming के बारे में, जिसे हिंदुस्तान में कटहल फनस के नाम से भी प्रसिद्ध है। कई ईसा पूर्व से ही हमारे भारत में जैकफ्रूट का जो उपयोग है वो हमारे इंडियन क्विजीन्स में इसका उपयोग किया जा रहा है, जो हमारे जायके को और ज़्यादा एनहेंस करता है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है, साल में दो मरतबा आप इसकी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। तीन सौ पैंसठ दिन में भी इसमें फ्रूटिंग और प्रोडक्शन होता रहता है और इसमें सबसे कम स्पेस की आवश्यकता होती है। जो लोग गांव से दूर है, जो सिटीज़ में रहते हैं या फ्लैट्स में रहते हैं, अगर वह इन फलों का लुत्फ़ उठाना चाहते हैं तो अपने घरों में या पॉट्स में या ड्रम्स में या टेरेस में भी आप इसके प्लांटेशन करके इन फलों का लुत्फ़ उठा सकते हैं, क्योंकि इन फलों का जो टेस्ट होता है काफ़ी ज़्यादा स्वीट और जायकेदार होता है। और इन फ-, इन पौधों का जो हाइट रहता है वो दस से पंद्रह फीट का हाइट जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होता है। रेनिंग सीज़न में जब आप इसकी हार्वेस्टिंग करते हैं तो इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा फीका पड़ जाता है, लेकिन समर सीज़न में इसका जो टेस्ट है बहुत जायकेदार होता है, जो सभी को पसंद आता है। अगर आप कमर्शियल पर्पज़ से अगर आप इसकी प्लांटेशन करना चाहते हैं या फार्मिंग करना चाहते हैं तो जैकफ्रूट की वैरायटीज़ में से वियतनाम सुपर अर्ली एकमात्र ऐसी वैरायटी है जो आपको कम टाइम पे अच्छा खासा प्रोडक्शन कमा के देता है। एक साल के अंतराल में ही आप इस, आप इसमें फ्रूटिंग देख सकते हैं और दूसरे साल के बाद से ही आप इसमें हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। जैसा नाम वैसा काम, इस कारणवश इसे बारहमासीय जैकफ्रूट के नाम से भी विश्वविख्यात है। इन पौधों में से आपको एक पौधे में से ही आपको तीस से साठ किलो मिल जाता है और एक फ्रूट का जो वेट रहता है वो पाँच से आठ किलो का वेट रहता है। इन पौधों में जड़ों से ही फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाता है और साल दर साल इसमें प्रोडक्शन भी एनहेंस होता है और आपको क्वांटिटी एंड क्वालिटी वाइज भी प्रोडक्ट मिल जाता है, जो आपके बिज़नेस को या कमर्शियल बिज़नेस को अच्छा खासा मुनाफा कमा के देता है। हमारे भारत के किसान कई अरसों से इस चीज़ की फार्मिंग करते आ रहे हैं और अच्छा खासा मुनाफा ले रहे हैं, क्योंकि भारत में इसका जो डिमांड है हमेशा हाई रहता है और इसका जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो ज़ीरो है। इसमें ना तो किसी, किसी प्रकार की पेस्टिसाइड्स की आवश्यकता है, ना केमिकल फर्टिलाइज़र की आवश्यकता होता ही, होती है। आप इसे घास फूस, घास फूस भी मैन्योर के तौर पे यूज़ कर सकते, कर सकते हैं और गोबर की खाद भी यूज़ कर सकते हैं। तो मेंटेनेंस कॉस्ट के हिसाब से ये काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध होता है हमारे भारत के किसानों को और आप अच्छा खासा मुनाफा ले सकते हैं वियतनाम सुपर अर्ली की फार्मिंग से। हिंदुस्तान की सरज़मीन पे ईश्वर के द्वारा दिया हुआ एक अदना तोहफ़ा होने के नाते हिंदुस्तान के चार प्रकार के क्लाइमेट में अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस देता है। यह हिंदुस्तान की हर प्रकार की मिट्टी में लगने की क्षमता भी रखता है। इसको चाहिए अच्छी खासी धूप, वर्षा एवं ठंडी, लेकिन जिन इलाकों में बर्फबारी होती है उन इलाकों में इसके प्लांटेशन असंभव है और जो बाढ़ग्रस्त वाले जो इलाके होते हैं वहाँ पर इसकी प्लांटेशन करना असंभव होता है।
हिंदुस्तान की कुछ रिहायशी इलाकों में इस चीज़ की प्रोडक्शन कई अरसों से की जा रही है, जैसे केरला, तमिलनाडु, आसाम, बिहार, बांग्लादेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश एक्सेट्रा। इन फलों में भरपूर मात्रा में antioxidants, anti inflammatory, anti bacterial और एंटी फंगल जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो त्वचा से संबंधित रोगों को या आपके शरीर में होने वाले घाव या अन्य चीज़ों की रोकथाम करने में भी अपना महत्वपूर्ण योगदान देता है और यही इसको खास बनाता है। जैकफ्रूट से कई प्रकार की चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कटहल की सब्जी, आइसक्रीम, केक्स, जैकफ्रूट के चिप्स, जैकफ्रूट के पाउडर भी बनाया जाता है, जो मिडल ईस्ट कंट्रीज़ में भारत एक्सपोर्ट करता है और केरला के कई प्रकार के डिशेस बनाए जाते हैं। इससे पिकल्स भी बनता है, हनी और फ्रूट सैलड्स में भी यूज़ किया जाता है, इससे वाइन भी तैयार किया जाता है और इससे चॉकलेट्स, बिस्किट्स और ब्रेड जैसे तत्व भी बनाया जाता है। यानी कि हमारे बेसिक जो नीड्स है वो हम जैकफ्रूट से पूरा कर सकते हैं। पौधे कहाँ से ले, तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, आप गवर्नमेंट नर्सरी से ले सकते हैं, प्राइवेट नर्सरी से भी ले सकते हैं, लेकिन आप बडिंग वाले पौधे लीजिए जो आपको कम टाइम पे अच्छा खासा प्रोडक्शन कमा के देता है। How to grow, तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, एक एकड़ की ज़मीन पे 10 बाई बारह के हिसाब से आप 300 पौधे लगा सकते हैं। लाइन से लाइन का जो डिस्टेंस है वो 10 और पौधे से पौधे का जो डिस्टेंस है 12। आप इस प्रकार से डिस्टेंस मेंटेन करके आप 300 पौधे लगा सकते हैं। लगाने का क्या तरीका है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले ग्राउंड में गड्ढे लेने होते हैं। आपको two by two by two का हिसाब लेना होता है, जिसमें लंबाई, चौड़ाई एवं गहराई two by two by two का हिसाब लीजिए। उसके बाद इसमें गोबर की खाद, नीम नीम खली पाउडर और बोन पाउडर, इन तीनों को मिक्स करके आपको सेंटर में थोड़ा होल बनाइएगा और उसके बाद ग्रो बैग में रखा हुआ जो पौधा है तो ग्रो बैग को हटा दीजिए, पौधे को लेके आइए और उसे सेंटर में इस तरह से फिक्स कर दीजिए। फिर उसे फार्म मैन्योर या गोबर की खाद और मिट्टी से उसे ढक दीजिए। बडिंग पोर्शन जहाँ पे होता है वहाँ पे ज़्यादा मिट्टी ना डालिएगा और अधिक उर्वरता के लिए आपको घास फूस का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन आप डायरेक्टली जड़ों पे ना डालें, जड़ों से थोड़ा दूर हट के डालिएगा। कुछ चीज़ें होती हैं जो आप आँखों से नहीं देख सकते हैं, तो एक्शन इनटू रिएक्शन परफॉर्म यहाँ पे करता है। कुछ एंजाइम्स या बैक्टीरियाज को हम देख नहीं सकते हैं, तो वो मिट्टी को बहुत ज़्यादा उर्वरक बनाते हैं, वो प्रोसेस करते हैं मिट्टी को बहुत ज़्यादा उपजाऊ बनाने के बाद। ये जो ये जो आपके जो पौधे हैं ये बहुत फास्टली ग्रो करते हैं। तो आपको ना तो किसी प्रकार के केमिकल फर्टिलाइज़र की आवश्यकता है, ना पे, ना पेस्टिसाइड्स की आवश्यकता होती है। और इन पौधों का जो मेंटेनेंस कॉस्ट है वो ज़ीरो होता है और ये रोगमुक्त पौधे होते हैं। तो आपको आगे चल के अच्छा खासा मुनाफा भी ले सकते हैं और आपके बिज़नेस को ये ग्रीन बिज़नेस में तब्दील कर देता है।
हार्वेस्टिंग कब और कैसे किया जाए तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, साल में दो मरतबा आप इसकी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं, क्योंकि इनमें तीन सौ पैंसठ दिन भी इसमें फ्रूटिंग बना रहता है और प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बहुत हाई रहता है और इसका मेंटेनेंस कॉस्ट ज़ीरो होता है। इसमें ना तो किसी भी तरह के पेस्टिसाइड्स की आवश्यकता होती है, ना किसी भी तरह के केमिकल फर्टिलाइज़र की आवश्यकता होती है। तो ये आपके बिज़नेस को ग्रीन बिजनेस में तब्दील कर देता है और यही वियतनाम सुपर अर्ली की सबसे ख़ास बात है। प्रॉफिट एंड एक्सपेंडिचर तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, एक एकड़ की ज़मीन पे 10 बाई बारह के हिसाब से आप 300 पौधे लगा सकते हैं। तो मैंने स्क्रीनशॉट दे दिया है, आप उसे आराम से पॉज करके देख सकते हैं। अगर आप भारत के किसी भी शहर में रहते हो, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, और अगर आपको इन पौधों की अगर ज़रूरत हो तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने अपना जो नंबर है वो स्क्रीन पे दे दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे दिया है। आप अपने गार्डन्स में या फ्लैट्स में या टेरेस में भी आप इसके प्लांटेशन कर सकते हैं और इन फलों को लुत्फ़ उठा सकते हैं और कमर्शियल पर्पज़ से ये आपको बहुत आगे तक लेके जा सकता है। तो आप इसकी फार्मिंग कीजिएगा। मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। खुश रहें, आबाद रहें, यही दुआ करता हूँ दिल से। जय हिंद, जय भारत।